ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਵੇਗਾ ਹਕੀਕਤ ਦੀ ਉਡਾਨ।
नमस्कार दोस्तों, मैं AMARJEET Broadway immigration services से लगातार कोशिश इस चैनल के जरिए STUDY VISA को लेके, खासकर CANADA STUDY VISA को लेके और खासकर रिजल्ट्स को लेके आपको रेगुलरली अपडेट करते रहें, इन्फॉर्म्ड करते रहें, नॉलेज करते रहें, ताकि आप बेहतर और स्ट्रॉन्ग डिसीजंस अपने फ्यूचर को लेके ले सकें। सो आज की जो हमारी मेजर बातचीत रहेगी वो रहेगी उन फाइल्स के ऊपर जो नवंबर और दिसंबर में लगी हैं कि इनके रिजल्ट्स कब तक आ सकते हैं। स्टैंडर्ड टाइम जो EMBASSY का है, आईआरसीसी का है, that goes 60 to 90 days. So detail में आज इसके बारे में बताऊंगा। सबसे पहले चाहूंगा आपसे कि इस चैनल को जरूर SUBSCRIBE भी करें और शेयर भी करें और आगे से आगे पहुंचाएं ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चों का बेनिफिट हो। इस चैनल पे आपको रेगुलर CANADA STUDY VISA को लेके अपडेट्स एवरीडे मिलेंगे। सो कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हमेशा मैं आपसे शेयर करता रहूंगा। इसके साथ साथ अगर आप ब्रॉडवे की सर्विसेज लेना चाहते हैं तो आप हमारे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, नियरेस्ट ब्रांच ऑफिस में जाके आप मिल सकते हैं और अपने केस को बारे में डिटेल में समझ सकते हैं, पॉसिबिलिटीज को लेके, कोर्सेज को लेके, कॉलेजेस को लेके और अपनी एप्लीकेशंस को ब्रॉडवे के साथ आप इनिशिएट कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप दूर से हैं तो आप फिर भी हमारी सर्विसेज ऑनलाइन ले सकते हैं, जिसके लिए आप Broadway visa dot com हमारी वेबसाइट पे जाके अप्लाई नाउ का फॉर्म भर सकते हैं। प्लस अगर आपके कोई क्वेश्चन सवाल मेरे से हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। सो दिसंबर और नवंबर में जो लगी फाइल्स हैं, सो सबसे पहले हमें यह समझना है कि आईआरसीसी कितना टाइम स्टैंडर्ड लेके चल रही है। सो जो आईआरसीसी है वो प्रेजेंटली अगर, अ, उनकी वेबसाइट देखें तो वो 12 टू 14 वीक्स के बीच में फ्लक्चुएट होता है, और अगर स्टैंडर्ड्स की हिस्ट्री देखी जाए, वर्क काम करने की स्पीड देखी जाए तो उसके हिसाब से अगर नोटिफाई करें तो बायोमेट्रिक के बाद तकरीबन 60 टू 90 डेज लग रहे हैं। 60 टू 90 डेज आफ्टर बायोमेट्रिक और फाइल लॉन्च के बाद बायोमेट्रिक डिपेंड कर रहा है, बीच-बीच में फ्लक्चुएट हुआ था, अभी साथ-साथ अवेलेबल हो रही हैं अपॉइंटमेंट्स। सो 90 डेज का अपना टाइम अप्रॉक्सीमेटली जरूर लेके चलें, उसके बाद ही आपको अग्रेसिव होने की जरूरत है या कोई वेब फॉर्म रेज करने की जरूरत है, बट 90 डेज तो एक स्टैंडर्ड सा टाइम रहेगा। सो प्रेजेंट जो रिजल्ट्स आ रहे हैं वो आ रहे हैं नवंबर फाइल्स के ऊपर। सबसे ज्यादा रिजल्ट जो लगातार आ रहा है every day that is November files, जो नवंबर में कंप्लीट हुई हैं विद बायोमेट्रिक्स, ना कि जो सिर्फ लॉन्च हुई हैं। इसमें बहुत सारी फाइल्स ऐसी होंगी जो नवंबर में लॉन्च हुई, दिसंबर में बायोमेट्रिक हुआ, तो अभी जो रिजल्ट है वो नवंबर कंप्लीट फाइल्स का आ रहा है। इसके बाद आपको जो रिजल्ट्स हैं आने वाले तकरीबन 8-10 दिन के बाद आपको दिसंबर की फाइल्स के ऊपर काफी रिजल्ट देखने को मिलेगा। और दिसंबर में कंप्लीट हुई फाइल्स की मैं बात करूंगा यहाँ पे, जो लॉन्च हुई हैं चाहे दिसंबर में और चाहे नवंबर में, बट उनके जो बायोमेट्रिक हैं वो दिसंबर में हुए हैं। तो ये बच्चे तकरीबन मार्च मंथ के अंदर अपना रेगुलर रिजल्ट रिसीव कर सकते हैं, उम्मीद कर सकते हैं और बेफिक्र होकर आप उस रिजल्ट का इंतजार कर सकते हैं। काफी बच्चे ऑन टाइम रिजल्ट रिसीव करेंगे क्योंकि दिसंबर में ज्यादातर जो फाइल्स लगी हैं वो मई इनटेक के लिए लगी हैं। तो डेफिनेटली मई इनटेक का बहुत सारा स्टूडेंट, जैसे कि शुरू से उम्मीद है कि वो ऑन टाइम अपने रिजल्ट्स को रिसीव करेगा, वो टाइम से स्टैंपिंग करा सकेगा, ट्रैवल कर सकेगा। सो मई वाले स्टूडेंट्स अब रेडी हो सकते हैं मार्च मंथ से, रेगुलर उनका बहुत सारा रिजल्ट आने वाले दिनों में दिखेगा। सो आगे भी इस चैनल के साथ जुड़े रहें, सब्सक्राइब करके रखें और अगर अपने प्रोफाइल को लेके CANADA की फाइल आप सितंबर इनटेक के लिए टाइम से लगाना चाहते हैं, कोई गलती नहीं करना चाहते कि आपका किसी कारण refusal आए, तो ब्रॉडवे की टीम से इमीडिएटली कांटेक्ट कर लें, वो आपको अच्छे से प्रॉपरली गाइड करेंगे कौन सा राइट कोर्स और कॉलेज आपके अकॉर्डिंग टू प्रोफाइल हो सकता है। Thank you.
Broadway ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਵੇਗਾ ਹਕੀਕਤ ਦੀ ਉਡਾਨ।